हेलो दोस्तों, Tech Youtuber Avi YouTube channel के ऊपर आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो लेकर आया हूं और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने contact number को gmail account में कैसे save करें। दोस्तों आप save करेंगे तो उसका फ़ायदा क्या होगा। जब भी दोस्तों आप दूसरा मोबाइल खरीदेंगे या दूसरे मोबाइल में अपनी ये gmail account को लॉगिन करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो सारे नंबर दोस्तों उस मोबाइल में आ जाएंगे। क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है कि यूज़र एमआई का मोबाइल लिया हुआ है और वो अब रियलमी का ले रहे हैं या वीवो ओप्पो का ले रहे हैं, तो वो चाहते हैं कि भाई MI to MI contact transfer हो जाते हैं क्योंकि उसमें एमआई अकाउंट बना होता है। तो कोई ऐसा तरीका बताओ जिससे gmail में हम सारे कॉन्टैक्ट को save करें, then जब दूसरा मोबाइल हो तो ऑटोमेटिकली वहां पर जैसे gmail ओपन करें, लॉगिन करें तो ऑटोमेटिकली वो नंबर उस मोबाइल में चले आएँ। तो ऑटोमेटिकली वो नंबर आएंगे। बस आपको स्टेप बाय स्टेप जो मैं बताऊंगा वो फॉलो करना है। वीडियो को देखने से पहले Tech Youtuber Avi YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल प्रेस करें। सबसे पहले दोस्तों आपको चले जाना है गूगल में। गूगल का ऑप्शन दिखेगा और जहां पर दिखेगा आपको gmail का ऑप्शन, आपको gmail के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही gmail के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। gmail account को कैसे बनाएं उसका वीडियो भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब आपको करना क्या है क्लिक कि आपको सबसे पहले कुछ इस तरह से एक आईडी दिखेगी आपको ऊपर आइकन सा, इस आइकन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों मैंने क्लिक किया। अब इसके बाद आपको दिखेगा मैनेज योर अकाउंट, आपको मैनेज योर अकाउंट पे क्लिक करना है। दोस्तों आप जैसे ही मैनेज योर अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। अब ये जो gmail account है ना, इसी में हमारे नंबर save होंगे। तो देखिए सबसे पहले आपको क्लिक करना है, यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखेगा पीपल एंड शेयरिंग, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। देखिए मैंने 281 कॉन्टैक्ट जो है यहाँ पर रखे हुए हैं और आज फिर से मैंने यहाँ पर कॉन्टैक्ट save किए तो चार सौ इक्यासी कॉन्टैक्ट हो चुके हैं। अब दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले सेटिंग समझिए। आपको यहाँ पर दिखेगा कॉन्टैक्ट इन्फो save फ्रॉम, देखिए कुछ इस तरह से, तो ये होगा दोस्तों ऑफ, तो आपको इसे करना है सबसे पहले ऑन, ये ऑफ होगा, इसे दोस्तों आपको सबसे पहले ऑन कर देना है। मैंने ऑन किया है, आप भी ऐसे ही ऑन कर दें। उसके बाद एक और सेटिंग समझें, उसके बाद आपको दिखेगा कॉन्टैक्ट योर डिवाइस वाला इंफॉर्मेशन, आपको इस इंफॉर्मेशन को भी यहाँ से अलाउ करके ओके कर देना है। अब इसके बैक चले आना है। जैसे ही बैक चले आओगे इसके बाद दोस्तों आपको ब्लॉक जो है यूज़र यहाँ पर जो भी नंबर ब्लॉक है वो भी यहाँ पर आपको बताएगा, तो आपने मैंने यहाँ पर नो करा है, आप यहाँ से कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको करना क्या है कि कॉन्टैक्ट के बटन पे आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ये सेटिंग करने के बाद कॉन्टैक्ट के बटन पे आप क्लिक करेंगे, स्टेप बाय स्टेप वीडियो को देखिए, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें।
अब दोस्तों हमारा वो अकाउंट ओपन हो गया। अब आपको यहाँ पर तीन लेयर पे क्लिक करना है। तीन लेयर पे क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह से ऑप्शन आएंगे, आपको यहाँ पर दिखेगा एक्सपोर्ट, प्रिंट और इंपोर्ट। आपको इंपोर्ट के बटन पे क्लिक करना है। इंपोर्ट के बटन पे क्लिक करोगे तो अब आपको बोलेगा फाइल को इंपोर्ट करो। तो अब हमें तो पहले फाइल लेनी पड़ेगी, तो फाइल कहाँ से लेनी है ये समझिए ध्यान से। अब आपको अपने कॉन्टैक्ट के बुक के ऊपर क्लिक करना है। देखिए दोस्तों ध्यान रहे, मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताने वाला हूं। आपको सबसे पहले अपने कॉन्टैक्ट पे क्लिक करना है। मैंने दोस्तों कॉन्टैक्ट पे क्लिक किया। बहुत सारे यूजर एम आई, वीवो, ओप्पो का मोबाइल चलाते हैं, तो सब में सेटिंग एक ही होगी। आपको तीन लेयर पे क्लिक करना है और एम आई में तो डायरेक्ट दिखाएगा और, और जो मोबाइल है आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। सब में इस तरह से सेटिंग ओपन होगी। अब आपको एक ऑप्शन दिखाएगा कुछ इस तरह से इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट कॉन्टैक्ट, सभी मोबाइल में दिखाएगा। आप ध्यान से देखिए, आप यहाँ पर मोर पे भी क्लिक करें वहाँ पर भी देखने को मिलेगा, ना मिले तो आपको जरूर देखने को मिलेगा, परंतु ये यहीं पर ही ऑप्शन अवेलेबल होगा। आपको इंपोर्ट कॉन्टैक्ट के बटन पे क्लिक करना है तो आपको सबसे पहले इंपोर्ट स्टोरेज, इंपोर्ट सिम, आपको दिखेगा एक्सपोर्ट टू स्टोरेज, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। आप देखिए फाइल ऐसी बनेगी zero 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 two point V C F, आपको ओके करना है। अब हमारे हमारे सारे कॉन्टैक्ट फिनिश हो चुके हैं। अब हमें दोस्तों बैक चले आना है। बैक आना है किसमें, gmail में। gmail में जो हमने पेज ओपन करके रखा था वो पेज हमें फिर से ओपन करना है। तीन लेयर पे क्लिक करना है और इंपोर्ट पे क्लिक करना है। अब हमें सेलेक्ट फाइल करनी है जो हमने फाइल मोबाइल की ली हुई है। अब हमें फाइल पे क्लिक करना है। दोस्तों हम जैसे ही फाइल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ढेरों सारे ऑप्शन कुछ इस तरह से हमें देखने को मिलेंगे। अब हमने फाइल अभी जो है जस्ट के जस्ट यह कि सबसे लास्ट में ही दोस्तों ये हमारी जो फाइल है वो हमें देखने को मिल जाएगी कुछ इस तरह से एक बज के देखिए कुछ इस तरह से अड़तालीस मिनट के ऊपर हमें ओके पे क्लिक करना है और जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे zero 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 two point V C F आ गया। अब हम इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे। इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो जो सारे नंबर होंगे वो ऑटोमेटिकली दोस्तों इंपोर्ट होंगे और जैसे मेरे नंबर सभी शो हो रहे हैं आपके नंबर भी शो हो जाएंगे बहुत अच्छे तरीके से। तीन लेयर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों जो भी आपके नंबर है ना सारे इंपोर्ट हो रहे हैं, बस आपको वेट करना है। देखिए वेट किया, अब दोस्तों मेरा डन हो चुका है क्योंकि दोस्तों जो मेरे सारे नंबर थे ना मैंने फिर से कॉपी किए क्योंकि दोस्तों डुप्लीकेट हो गए, तो आपका जब होगा तो ऑटोमेटिकली इंपोर्ट हो जाएंगे। तीन लेयर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बता देगा कि अभी के अभी आपके इतने नंबर को आपके फाइल में save किया गया है। दोस्तों इस तरह से आप अपने नंबर को जो है अच्छे तरीके से save कर सकते हो। दूसरा पॉइंट समझिए, देखिए दोस्तों आजकल मोबाइल जो है गूगल बेस आ रहे हैं, गूगल की यूआई रन करती है। तो आजकल क्या हो रहा है कि भाई गूगल की एक ऐप आ रही है, गूगल आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलेगा गूगल कॉन्टैक्ट। यहाँ पर भी दोस्तों आपको इसी तरह से गूगल के सारे फीचर देखने को मिलेंगे।
दोस्तों ध्यान रहे, जब दूसरी बार आप कोई नंबर सेव करो तो प्लस वाले आइकन पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर नंबर सेव करिएगा तो जो सेव आईडी है उसमें ऑटोमेटिकली वो नंबर सेव हो जाएगा। यानी जब कभी भी आप ईमेल आईडी, gmail आईडी को चेंज करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो नंबर वहाँ पर चले जाएंगे। तो इस तरह से आप सभी नंबर को जो है बहुत अच्छे तरीके से gmail account में सेव कर सकते हो। इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।